हेलो एवरीवन, आप सभी को ramo का नमस्कार। आशा करता हूँ आप सभी स्वस्थ हैं, मस्त हैं और अपनी तैयारी में पूरी तरह से मशगूल हैं और व्यस्त हैं। आवाज़ आ रही मेरी सभी को बराबर ज़बरदस्त तरीके से सुन पा रहे हैं आप मुझे? तो जरा थम्स अप हिट करिए, जरा पता चले कि आप सभी आ चुके हैं, है ना, और, अ, क्लास में मौजूद हैं ताकि हम लोग क्लास की शुरुआत करें। सो, देखिए, अ, आज का जो एजेंडा है वो ये है कि मैं एक्चुअली मैं प्लान कर रहा हूँ, मेरी एक सीरीज बहुत पॉपुलर हुई यूट्यूब पर, अ, 2018-19 में करी थी मैंने, आर्ट ऑफ CALCULATION। जब भी टॉपर्स आते हैं तो बात करते हैं इस सीरीज की, आर्ट ऑफ CALCULATION। बट वो सीरीज एक सर्टेन लेवल तक करके मैंने छोड़ दिया था, उस पर प्रैक्टिस नहीं कराई थी मैंने, ठीक है। तो अभी आइडिया मेरा ये है कि इस सीरीज को रिज्यूम करने का मन है मेरा कि आर्ट ऑफ CALCULATION सीरीज को रिज्यूम किया जाए और इसको फ्री क्लासेस की तरह ही रखें, मे बी Special classes जैसे फ्री होती है अनअकैडमी पर, कुछ ऐसा ही रखें और इसमें कंटिन्यूअसली हम कुछ ना कुछ ऐसा करते रहें, कभी सवालों के माध्यम से, कभी स्पेसिफिक CALCULATION के माध्यम से, कि आपकी लगातार प्रैक्टिस होती रहे। कुछ इस तरह का प्लान है। तो अभी एग्जैक्ट प्लान तो मैं आपको शेयर करूँगा अगस्त के लिए कि अगस्त में हम लोग इसको किस तरह से एग्जीक्यूट करेंगे, हफ्ते में कितने दिन मेरी क्लासेस होंगी इसके लिए। बैचेस uh, में भी CALCULATION की प्रैक्टिस बहुत सारी कराता हूं मैं क्वेश्चंस के थ्रू, बट आइडिया ये है कि एक ऐसी Free Special क्लास भी चलाती चलाई जाए जिसमें कोई बॉन्डेज नहीं है, आप आओ पढ़ो, सब सीखें CALCULATION। आप किसी भी टीचर से पढ़ रहे हो तो CALCULATION पे जो मेरा फोकस है वो सबसे ज्यादा होता है। आपको CALCULATION में मैं इतना सिखाता हूँ, अप्रोक्सीमेशन इतना सिखाता हूँ, CALCULATION करने का तरीका इतना सिखाता हूँ बैचेस में कि मुझे लगता है वो सारे बच्चे के पास होनी चाहिए, भले वो किसी और टीचर से पढ़ रहा हो, कोई बात नहीं। तो इस सीरीज को रिज्यूम करेंगे हम, आ, बस आपका सपोर्ट चाहिए, साथ चाहिए, राइट। अगर आप साथ देंगे, सपोर्ट करेंगे तो ये फ्री क्लासेस चलती रहेंगी, मतलब इसको मैं स्पेशल क्लास में ही पढ़ाता रहूंगा। पहले मैं कुछ बेसिक थियरी पढ़ा दूंगा कि कैसे CALCULATION में किन बातों का आपको ख्याल रखना है, वो एक महत्वपूर्ण चीज है जो बताऊंगा। और उसके बाद हम क्वेश्चंस के फॉर्मेट में, मतलब कैलकुलेटिव क्वेश्चंस लाएंगे और उनको सॉल्व करेंगे। कुछ सम्स मैं दिखाऊंगा और मैं कहूंगा आप सॉल्व करो। तो इट्स लाइक मेंटर लेड एक पूरा प्रोग्राम हो जाएगा ये। और अगर आप मेरे साथ बने रहेंगे तो आपकी CALCULATION तो मैं बहुत अच्छी करवा दूंगा, ठीक है, ये मेरा वादा है आपसे। तो आज के क्लास की शुरुआत कर ली जाए फिर, ठीक है। सो लेट अस स्टार्ट। आज बहुत बेसिक बातें मैं करूंगा कि CALCULATION में किन-किन बातों का ध्यान रखना है, CALCULATION क्यों जरूरी है, और इस तरीके से हम लोग आगे बढ़ेंगे। और जिनका कल एग्जाम है उन्हें सेशन ज्वाइन करना चाहिए कि नहीं, नहीं कीजिए। अगर आपका कल एग्जाम है तो जाके एग्जाम के लिए रिवीजन करिए, बाद में इसकी रिकॉर्डिंग देख सकते हैं। हाँ, मेरी प्रोफाइल को आप अनअकैडमी पे फॉलो कर लो, क्योंकि अब बहुत कुछ होता रहेगा अनअकैडमी पर, तो डेफिनेटली आपसे बातें होती रहेंगी। ओके, ऑल राइट, सो एक सवाल है गोविंद जी का, जरा मैं ले लेता हूँ क्योंकि गोविंद जी पूछ रहे हैं कि मेरी अपडेटेड बुक कब तक आएगी। देखिए अपडेटेड जो हमारी किताब है वो अनअकैडमी के साथ ही हम लॉन्च कर रहे हैं। एक्चुअली जब अनअकैडमी से हमारा टाई अप हुआ तो ये हुआ कि किताब को भी अलग से मैं क्यों निकालूं, किसी और पब्लिशर के थ्रू क्यों निकालें निकालूं, क्यों ना अनअकैडमी इसको पब्लिश करे, तो मेरे लिए हेडेक कम रहेगा, मैनेजमेंट भी आसान रहेगा, सब कुछ सही रहेगा। तो फाइनली उसी पे सारी चीज़ें चल रही थी अभी तक, तो सारी चीज़ें सॉल्व हो गई हैं। कल फाइनल कॉपी जो है हमारी रेडी हुई है कल, और आई थिंक किताब जल्दी लॉन्च हो जाएगी अब, ठीक है। ऑल राइट, बहुत शीघ्र लॉन्च हो जाएगी। ऑल राइट, तो चलिए काम करते हैं, मैं आगे बढ़ता हूँ और मैं अभी जो है कुछ कुछ पढ़ते हैं, फिर आपसे बातें भी करेंगे, परेशान ना हो। मेरा प्री हो गया है बट Maths वीक है, तो अब देखिए परेशान ना हो, चार विषय हैं और Maths के लिए मैं लक्ष्य बैच ला चुका हूँ अपना, जो तीन अगस्त से शुरू है, वो ज्वाइन कर लीजिए आप, बिना देर के हुए लक्ष्य बैच ज्वाइन कर लीजिए, तो वो भी आपका अच्छा हो जाएगा, ठीक है। अब चलिए अब शुरुआत करते हैं, थोड़ा CALCULATION एस्पेक्ट की बात करते हैं। ओके, हाँ जी ठीक है, सो let us begin. ठीक है, just a minute, give me a moment. ठीक, तो देखिए दो बैचेस मैंने लॉन्च किया अनअकैडमी पर, बार बार आप लोग पूछते रहते तो बता देता हूँ। एक अर्जुना बैच लॉन्च किया जो Foundation Batch है प्री प्लस मेंस का। ये बैच शुरू हुआ था तेरह जुलाई को, बट अभी पहला टॉपिक ही चल रहा है जो आज खत्म होगा, एवरेज औसत, और इकतीस जुलाई इसकी टेंटेटिव एंड डेट है। और बहुत बढ़िया से क्लासेस चल रही हैं, जो भी बच्चे इसमें आ रहे हैं उनको बहुत मजा आ रहा है। तो आप एग्जामो कोड यूज करके अनअकैडमी प्लस subscription ले सकते हैं, उसमें आपको इस बैच का एक्सेस मिल जाएगा। या फिर आप स्टोर पर जाके, अनअकैडमी स्टोर पर जाके भी इसको इंडिविजुअली भी परचेज कर सकते हैं। और अभी कोई अच्छा ऑफर भी चल रहा है, तो ऑफर चल रहा है उसमें एडिशनल डिस्काउंट मिल रहा है, अप टू फिफ्टी परसेंट का कुछ ऑफर वगैरह चल रहा है। तो ये कोर्सेज सस्ते में मिल जाएंगे आपको, मे बी फोर्टीन नाइनटी नाइन में आपको अर्जुना मिल जाएगा अभी, राइट। बहुत शानदार बैच है, इस बैच को मिस मत करिएगा अगर आपको प्री प्लस मेंस Foundation से पढ़ना है तो। दूसरा, जो लोग मेंस के लिए जा रहे हैं उनके लिए लक्ष्य बैच हमारा कमाल का बैच है। ये बैच भी लॉन्च हो चुका है, लक्ष्य मैथ, अब मेंस फोड़ेंगे। ये तीन अगस्त से शुरू होगा, पंद्रह अक्टूबर तक क्लासेस चलेंगे। साठ लाइव क्लासेस इसमें करा रहा हूं मैं, और साठ लाइव क्लासेस में आपके पूरे मेंस का रिवीजन और प्रैक्टिस सब हो जाएगी। और ये बैच भी आप इंडिविजुअल ज्वाइन कर सकते हो। अभी ऑफर के बाद सम इलेवन हंड्रेड ट्वेंटी फोर का शायद पड़ रहा है, अगर आप एग्जामो कोड यूज करेंगे स्टोर पे, अगर केवल इस बैच को आप लेते हैं तो। और अगर आप लेट से प्लस subscription लेते हैं तो कुछ इकतालीस सौ बयालीस सौ रुपये में दो साल का subscription मिल रहा है, एग्जामो कोड यूज करके आप इसको भी परचेज कर सकते हैं, ठीक है। मिस मत करिएगा इन बैचेस को। मेरे बैचेस में आने के बाद आपको बहुत रिमार्केबल पर्सपेक्टिव चेंज मिलता है Maths में। तो किसी भी एग्जाम में आप Maths कभी भी दोगे इस जीवन में, आपको कभी दिक्कत नहीं होगी, ठीक है।
प्रतिका आपसे डाउट कहाँ पूछे अर्जुना बैच का हूँ। क्लास में बेटा, क्लास में डाउट लेता हूँ मैं क्लास के अंत में, अगर आप आते होंगे लाइव क्लास में तो आपको पता होगा, ठीक है। चौदह सौ चौहत्तर का पड़ा है एग्जाम यूज़ करने के बाद। अभी कोई ऑफर एडिशनल आया, देखिए प्लेटफॉर्म पे नए नए ऑफर आते रहते हैं, तो एक बेस प्राइस है कोर्स की और एक ऑफर है, तो अभी कुछ ऑफर चल रहा है आई थिंक, तो अभी फोर्टीन सेवेंटी फोर का पड़ रहा है आपको। अच्छा अच्छा, तो बढ़िया है फिर तो, और कम पड़ रहा है फोर्टीन सेवेंटी फोर, है ना। ऑल राइट, जिन लोगों ने हाथ उठा रखा है क्या करें उसका, हाथ नीचे कर लीजिए प्लीज, हाथ प्लीज नीचे कर लीजिए। अभी थोड़ा सा शुरू कर लेते हैं। ऑल राइट, आज का सेशन जो इंट्रोडक्शन है मेरा। सो let us से बात करते हैं बेटा सबसे पहले CALCULATION की। CALCULATION क्यों इंपॉर्टेंट है, मैं आपको कुछ थोड़ा सा सैंपल दिखाता हूँ। Let's talk about data interpretation. ये डीआई है, एक सिंपल डीआई आपके सामने दिख रही है, ठीक है, कुछ डेटा है। डीआई के क्वेश्चन को करने के लिए आपको अगर SSC Exam की बात करें तो डीआई बहुत तरह की होती है। एक डीआई बैंकिंग में आती है, एक डीआई कैट में आती है। कैट की जो डेटा इंटरप्रिटेशन होता है बहुत लॉजिकल बेस्ड होता है, मतलब सोचना बहुत ज्यादा होता है, CALCULATION कम होती है। अगर हम बैंकिंग डीआई में आते हैं तो बैंकिंग डीआई बहुत लंबी लंबी डीआई आती है, सोचना भी होता है, कई बार CALCULATION भी बहुत ज्यादा होती है। लेकिन जब हम बात करते हैं SSC जैसे एग्जाम की, राइट, मैं बात करता हूं SSC जैसे एग्जाम की। SSC जैसे एग्जाम में एक्चुअल में डीआई नाम की कोई चीज है ही नहीं, इसको बस बोलते हैं डीआई, बोल देते हैं डीआई, ऐसा कुछ खतरनाक इंटरप्रिटेशन नहीं करवाते हैं आपसे। बेसिकली ये डेटा CALCULATION के क्वेश्चंस हैं आपका, बेसिकली इसका नाम होना चाहिए डेटा CALCULATION, कोई इंटरप्रिटेशन खतरनाक नहीं होता है। तो जिसकी CALCULATION अच्छी है और वो डीआई के बेसिक फॉर्मेट्स को पढ़ ले चार पांच दिन कि भाई ये टेबल होता है, ये ग्राफ होता है, ये बार होता है, फॉर्मेट क्लियर हो गया कि भाई इस तरह से डेटा प्रेजेंट होता है, दो चार चीजें जान ली। अब अगर उसकी CALCULATION स्किल अच्छी है तो वो डीआई के सवाल फोड़ लेगा, अगर अच्छी नहीं है तो वो सवालों में फंस जाएगा। अब CALCULATION का मतलब सिर्फ ये नहीं होता है कि जैसे आप टेंथ में CALCULATION करते थे वो टेंथ वाली CALCULATION अवॉइड करनी है आपको, right, you have to avoid that tenth वाली CALCULATION. जैसे ये जो डेटा दिया हुआ ये डेटा बहुत आसान है, बट CALCULATION तेज होने का फायदा क्या है मैं आपको समझाता हूं। जब थोड़ा कॉम्प्लेक्स CALCULATION भी निकल के आएगी, जैसे यहां आप देखोगे यहां पर परसेंटेज की बात की गई है, व्हाट परसेंटेज, तो मैं इस, इस डेटा सेट को कराता हूं, राइट। और CALCULATION अच्छा होने का, जो टेंथ वाली CALCULATION है कि हम यूनिट डिजिट्स को जोड़ते रहते हैं, डेफिनेटली उस स्पीड को बढ़ाना है, बट यहाँ बहुत सारी CALCULATION करनी है, कभी रेशियो निकालना है, कभी परसेंटेज निकालना है, कभी परसेंटेज ग्रोथ निकालना है, कभी कौन सबसे ज्यादा तेजी से ग्रो कर रहा है वो कैलकुलेट करना है। तो एक तो हमें फंडे सीखने हैं कि भाई कैसे करना है इन चीजों को, तो एक थोड़ा सा तरीका पता हो। दूसरा, इन CALCULATION को करने का फॉर्मेट भी आना चाहिए कि तेजी से इन CALCULATION को हम कैसे कर सकते हैं, कैसे हम थोड़ा मेंटल CALCULATION का इस्तेमाल करें। तो इन सब चीजों पे जोर देने के लिए हमें अपनी CALCULATION को, वो टेंथ वाली जो CALCULATION इसके लिए वो छोड़ना है। अब एक चीज मैं और बताता हूं, ध्यान से देखिएगा, जब मैं 2017-18 में मैंने वीडियो बनाया था 18-19 में आर्ट ऑफ CALCULATION का, तो मेरे दिमाग में ये था कि जैसी मेरी CALCULATION स्किल है ना, वैसी CALCULATION स्किल मैं सारे बच्चों की कर दूँगा एक साल के अंदर। ये सपना लेके मैं आया था, बिकॉज आपने मेरी एक्चुअल CALCULATION स्किल अभी नहीं देखी है क्योंकि मैंने दिखाना ही बंद कर दिया। <laughs> ठीक है, क्योंकि जब मैंने वो दिखाना शुरू किया तो लोग, लोग जो है मुझे एलियन घोषित करने लगे, तो मैंने कहा छोड़ो, ये सब दिखाने की जरूरत नहीं। बच्चों को, अगर बच्चों को मुझे CALCULATION से डर लग रहा है तो उनको डराने के बजाय उन्हीं के लेवल पे आके उनको CALCULATION कराते हैं, धीरे-धीरे करके उनको सिखाएँगे। तो फिर मैंने अपनी CALCULATION स्किल को थोड़ा ड्रॉप किया। मैं पहले नंबरों को सीधा जोड़ता था, ऐसे ऐसे उठा के सीधे जोड़ता था ऐसे। अब मैंने उसको भी आपकी तरह यूनिट डिजिट से जोड़ना शुरू किया। एक बच्चे ने मुझे बोला कि सर यूनिट डिजिट से जोड़ा करो तो हम रिलेट कर पाते हैं, वरना हम रिलेट नहीं कर पाते। तो आई, आई जस्ट थॉट कि ठीक है, वो सही बोल रहे हैं, तो जैसा करते आ रहे हैं वैसा ही करना है, बट धीरे धीरे करके कम से कम जितना संभव है मैं उतना तो इंप्रूव करा दूँ। तो अब उतना मैं फोर्स नहीं करता हूं आपको कि यार आप मेरे जैसे बनने की कोशिश करो, क्योंकि मुझे लगता है कि थोड़ा सा लोग उतना टाइम देना नहीं चाहते हैं। CALCULATION को लोग ऐसे सोचते हैं कि ठीक तो है। जैसे मैं आपको एक कारण बताता हूँ, आप एक गाँव में जाओ और उस गाँव में मान लिया सबका पेट निकला हो, सबका पेट निकला हो मान लिया, I mean everyone is having big tummy, तो जो आदमी नॉर्मल शेप का होगा वो एबनॉर्मल लगेगा, क्योंकि नॉर्म क्या है, नॉर्म है कि सबका पेट निकला हुआ है, तो जिसका पेट नहीं निकला है वो एबनॉर्मल है एक तरह से। तो ऐसे ही होता क्या है कि हमारी जो टेंथ वाली CALCULATION स्किल है उसमें हम इतना सेट हो चुके हैं कि जब भी हम कुछ रिमार्केबल देखते हैं तो हम उसको रिजेक्ट कर देते हैं कि ये एबनॉर्मल है। और मैं भी टेंथ में यूपी बोर्ड से पढ़ा हूँ, मुझे भी नहीं आती थी ये सब चीजें, सब सीखी हैं, मेहनत करी है CALCULATION पे। और CALCULATION एक ऐसी चीज है बेटा कि अगर आप इस पे रोज काम करोगे ना तो आप पीछे छोड़ते हो अपने कंपटीशन को। मैं एक बार कैट एग्जाम देने गया था, थोड़े गैप के बाद देने गया था, मुझे पैटर्न वगैरह का पता नहीं था क्योंकि तब मैंने बैंकिंग के लिए पढ़ाना शुरू कर दिया था, SSC पढ़ा रहा था, कैट से मैं दूर हो गया था काफी। मैं पेपर देने गया, दो, दो तीन साल बाद की बात है, है ना। तो जब पेपर देने गया तो मुझे पेपर में कुछ समझ नहीं आ रहा था, पेपर वाज डिफिकल्ट, बट मुझे लगा कि शायद मैं टच में भी नहीं हूँ क्योंकि मैं अब कैट पढ़ा नहीं रहा हूँ, तो शायद इसलिए मैं कर नहीं पा रहा हूँ। पंद्रह बीस मिनट तो मैंने आई थिंक जो लॉजिकल रीजनिंग और एल आर डी आई का पेपर था उसमें कुछ किया ही नहीं, पंद्रह, पंद्रह मिनट आई थिंक मैं उस पेपर को देख रहा था, मेरे को कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि क्या हो रहा है, कौन सा सेट पिक करूँ नहीं करूँ। पंद्रह मिनट बाद मैंने स्टार्ट किया करना, आई आइडेंटिफाइड कि ये, ये मुझे करना है, and I scored 99.99 percentile in that particular section also and overall paper also. How was it possible? Because of speed. Because CALCULATION ऐसी चीज है मेरी जो मैं बहुत तेज करता हूँ, जब जैसे let's say मैं पेपर सॉल्व कर रहा हूँ या कुछ भी, I do it really fast. तो मैं थोड़ा पीछे से भी शुरू करूँगा तो लोगों को पीछे छोड़ दूँगा। ये बहुत बड़ा एडवांटेज है और इस पे आप काम करिए। ये वो चीज है, कोई टॉपिक नहीं है। लोगों को लगता है CALCULATION टॉपिक नहीं तो लोग पढ़ना नहीं चाहते हैं, टाइम एंड वर्क पढ़ेंगे तो उनको लगेगा कुछ पढ़ा है।
कुछ भी पढ़ेंगे तो उनको लगेगा कुछ पढ़ा है। CALCULATION क्या है, ये बेसिकली थोड़ा सटल है। इसका जो फायदा है ये ऐसे है कि आपको तुरंत नहीं दिखता है, लेकिन अगर आप ये काम करते रहते हो तो मैं बताता हूं फायदा कहां होता है। ये पर्टिकुलर क्वेश्चन कौन जल्दी करेगा, जो इसको जल्दी पढ़ेगा, जल्दी सोचेगा, जल्दी कर लेगा। तो जब आपकी CALCULATION अच्छी होगी तो नेचुरली आप टाइम बचाओगे। बाकी लोग लेट से 20 सेकंड लगाएंगे, तुम 10 सेकंड लगाओगे, बाकी लोग 50 सेकंड लगाएंगे, तुम 25 सेकंड लगाओगे। तो हर सवाल में अगर आप जल्दी कैलकुलेट कर रहे हो तो आपके पास वक्त क्या है, ज्यादा है, you have more time. एक चीज और देखना, एक कॉन्सेप्ट होता है जिसमें लोग बोलते हैं कि टाइम जो है ना, टाइम पेपर में जैसे लोग बोलते हैं कि टाइम इक्वल है सभी के लिए, बिल्कुल भी नहीं है, ये गलत बात है। टाइम इक्वल नहीं होता है किसी के लिए। क्यों बताऊं, कैसे समझाऊं? टाइम बराबर नहीं होता है, हमें लगता है बस खाली थियोरेटिकली बराबर होता है। जैसे सोचो कि तुम गए एक दिन, ये तुम हो, ये वो है, दोनों मिले कहाँ, पार्क में। मेट्रो मत जाना, <laughs> मेट्रो में बड़ा रिस्क हो गया आजकल यार, आंटियां लोग जैसे जोड़ों को देखती हैं चिल्लाने लगती हैं, <laughs> ठीक है, मत जाना। तो, तो यहाँ तुम गए पार्क में बैठे थे, सुबह 10 बजे मिले तुम, मतलब तुम्हें मिलना कितने बजे था? उसने बोला 10 बजे मिलेंगे और तुम 9 बजे ही पहुंच गए। सेंटर पहुंचने में देरी हो जाती है, लेकिन यहाँ तुम 9 बजे ही पहुंच जाओगे। अच्छा 10 बजे तुम मिले, शाम को 7 बज गए, समय का पता ही नहीं चला। यही फीडबैक होगा तुम्हारा, जब वो जाने लगेगी तो कहोगे यार समय का पता ही नहीं चला। और सच में नहीं चलता है। कैसे पता मुझे, क्यों नहीं पता होगा मुझे, हमने भी ये दिन देखे, <laughs> ठीक है, समय का पता नहीं चला, राइट। अब मान लो तुम, तुमको पार्क में तुम्हारे फूफा जी ने मिलने के लिए बुला लिया, ये फूफा जी हैं, हैं आए हैं दिल्ली में, और कहे आओ बेटा मिलते हैं, और बिठा लिए तुमको दिन भर 10 से 7, वही 10 से 7 तुमको बैठा है फूफा जी, ठीक, और तुम्हारे लिए दिन सदियों की तरह होगा, ठीक है, लगेगा एक साल बिठा लिया फूफा जी ने। तो टाइम का एक्सपीरियंस रिलेटिव होता है, right, it's very relative experience. तो टाइम इक्वल जो एग्जाम में बोलते हैं ना कि एक घंटा सभी के पास है, ये एक घंटा थियोरेटिकली है, यहां भी है यहां भी है। अब लेट अस से समबडी जिसकी CALCULATION स्किल अच्छी है, अगर मैं उसको फैक्टर में डाल के कंपेयर करूं कि लेट से किसी की CALCULATION स्किल को मैं रेट करता हूं, CALCULATION स्किल्स की बात करते हैं, किसी का CALCULATION तेज है, राइट, और अगर किसी का CALCULATION तेज है, लेट से मैं कहता हूं किसी के CALCULATION को मैं सिंगल स्टार बोलता हूं, किसी के CALCULATION को मैं 2 स्टार बोलता हूं, किसी के CALCULATION को मैं 3 स्टार बोलता हूं, किसी के CALCULATION को मैं 4 स्टार बोलता हूं, और किसी के CALCULATION को मैं 5 स्टार बोलता हूं, डिपेंडिंग ऑन कि उनका CALCULATION लेवल कितना बढ़िया है। क्या इनके लिए टाइम बराबर है? नहीं है। ये जो बंदा है, ये अगर मैं इनको 1 घंटा बोलूंगा, इसको मैं 1 घंटा बोलूंगा, तो मे बी इसका टाइम 1 घंटा 5 मिनट हो गया या 1 घंटे 10 मिनट हो गया।
ये एक घंटे दस मिनट हो गया, ये एक घंटे बीस मिनट हो गया, एक घंटे तीस मिनट हो गया। मैं एक रफ आइडिया दे रहा हूं आपका। What I am trying to explain कि वो एक घंटे का जो समय है वो सबके लिए अपना एक रिलेटिव एक्सपीरियंस है। इसलिए CALCULATION पे खूब काम करो, खूब काम करो। लोग कम काम करते हैं, कंपटीशन को अगर तोड़ना है, डेसिमल CALCULATION एग्जाम में आती है, वो एक एक सवाल बहुत मैटर करते हैं यार, आपकी रैंक बनाते हैं, ठीक है, दे मेक योर रैंक। तो हमें इस स्किल पे बहुत काम करना है। SSC के मैक्सिमम जो टीचर होते हैं वो CALCULATION पे काम नहीं करवाते हैं, वो सिर्फ आते हैं सवाल सॉल्व करके निकल जाते हैं, और आप सवालों को देख लेते हो और खुश हो जाते हो। इससे अच्छा किताब पढ़ो। हमें CALCULATION पे खूब काम करना है, हमें ये समझना है कि भाई कोई CALCULATION कैसे हुई। Let, let me give you an example, let me give you an example, बहुत बेसिक एग्जांपल है। मैंने कहा मेरे पास एक नंबर है 110 बटे 133, यहाँ एक नंबर है। मेरे पास एक नंबर है यहाँ 121, ठीक है, 121 लिखा मैंने, और यहां पर मैं एक नंबर लिख रहा हूं 146। मैं पूछ रहा हूं बताओ ए और बी में से क्या बड़ा है। अभी कुछ करना मत, मैं ऑप्शन दे रहा हूं, A equal to B, A more than B, A less than B, one, option दे रहा हूं ए बी सी डी, आपको बताना है कौन सा सही है, और यहां पर हो गया नन, राइट। देखते हैं कौन बताता है। ओके चलो करो पोल, ऑलराइट। अब what, what you need to understand बेटा कि यहां पर रिएक्शन टाइम आपका कितना कम है, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। ये दोनों फ्रैक्शन को देख के हमें बताना है बराबर हैं, बराबर हैं, क्या है। रिएक्शन टाइम बहुत इंपॉर्टेंट है, है ना, कि कितना जल्दी आप वो जजमेंट ले पाओगे कि यहाँ पर कौन सी, कौन सी, कौन सा फ्रैक्शन बड़ा है और कौन सा फ्रैक्शन छोटा है, ठीक है। तो लेट्स से ये, अ, लीडर बोर्ड में आयुष जी ने काफी तेजी से किया है, मुझे नहीं पता उत्तर सही था कि नहीं, मैंने कुछ भी रैंडमली लगा दिया था, ठीक है। <laughs> देखते हैं कि वो सही उत्तर था भी कि नहीं। तो let's say how you can decide, मैं इस कॉन्सेप्ट का डिस्कशन आज करूंगा और ये आपको सिखाऊंगा। अब देखो ये बहुत आसानी से बोला जा सकता है कि ये जो पर्टिकुलर फ्रैक्शन है, ये जो पर्टिकुलर फ्रैक्शन है, ये वाला, ये बड़ा है ए से, बी बड़ा है ए से। सिर्फ कुछ CALCULATION नहीं करेंगे, ऐसे ही बोल सकते हैं कि हमारा बी ए से बड़ा है, और बी ए से बड़ा है तो ऑप्शन क्या होगा, सी। कितने लोग कह रहे हैं नहीं नहीं ए बी से बड़ा होगा, कितने लोग कह रहे हैं ए बी से बड़ा होगा, बी ए से बड़ा होगा, बी ए से बड़ा होगा। कैसे होगा? अब देखो किन्हीं भी फ्रैक्शंस को कंपेयर करने के दो तरीके होते हैं। एक तरीका होता है डायरेक्टली क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, ठीक है, बट वो क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड क्या होता है, जब छोटे-छोटे नंबर्स होते हैं तभी काम करता है, ओके, छोटे छोटे नंबर होंगे तभी काम करेगा। हाँ जी, अब मैं आपको एग्जांपल देता हूं। जैसे मैं आपसे ऐसे पूछता कि मेरे पास एक नंबर है ग्यारह बटे तेरह और यहां पर मैं एक नंबर देता बारह बटे चौदह, लेट से ऐसा दे देता मैं। अब बारह बटे चौदह का आप सिंप्लीफाई कर सकते हो कि भैया ये छह और सात है, मत करो, ऐसे रहने दो। तो उस केस में क्या होता है, क्रॉस मल्टीप्लीकेशन कर लेते हैं हम। ग्यारह इंटू चौदह इधर लिख लेंगे और बारह इंटू तेरह इधर लिख लेंगे। ग्यारह इंटू चौदह एक सौ चौवन होता है, बारह इंटू तेरह एक सौ छप्पन होता है। हम कहेंगे चूंकि ये बड़ा है तो यहां पर ये इससे बड़ा या तो ऐसा हो। तो अगर नंबर छोटे छोटे हैं तो क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करने से वैल्यू सॉल्व हो जाती है। ये क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो और सॉल्व कर लो। लेकिन यहां पर जो नंबर मैंने आपको दिया एक सौ दस बटे एक सौ तैंतीस और यहां पर एक नंबर आपके सामने था एक सौ इक्कीस बटे एक सौ छियालीस। अब इस नंबर में क्रॉस मल्टीप्लीकेशन इतना आसान नहीं है, है क्या? इतना आसान नहीं है, हो जाएगा, ऐसा नहीं है। जैसे आप कहो कि 110 को मैं 146 से गुणा करूंगा, 133 को मैं 121 से गुणा करूंगा, किस्मत से कुछ कैंसलेशंस हो रहे हैं बालक। क्या कैंसलेशंस हो रहे हैं? ग्यारह दहमा एक सौ दस, ग्यारह ग्रहम एक सौ इक्कीस। अब आप कहोगे ये वैल्यू 1460 है, ये अगर मैं 11 से मल्टीप्लाई करूं तो कितना आएगा? किसी भी चीज को जब 11 से गुणा करना हो तो ऐसे सोच सकते हो कि 10 से गुणा कर लो। मैं ऐसे करता हूं, 10 से गुणा कर लिया, फिर 1 से गुणा कर लिया तो ये 133 हो गया, तो ये 3 हो गया, ये 6 हो गया, ये 4 हो गया, चौदह सौ तिरसठ आ गया। अब आपने कहा चूंकि ये यहां बड़ा है, ये यहां बड़ा है, ये यहां बड़ा होगा। बट सवाल ये है कि मैं ये नहीं सिखाना चाहता हूं कि आप ऐसे करो, क्योंकि हो सकता है 121 और 110 नहीं कट रहे होते 11 से, फिर फिर तो ये इतना बड़ा मल्टीप्लीकेशन हो जाता, बिग मल्टीप्लीकेशन हो जाता। तो ये तो तब चलो ठीक हो गया कि थोड़ा सा कट गया तो CALCULATION आसान हो गई, वरना तो ये बहुत लंबा हो जाता। तो अब मैं बात करना चाहता हूं कि भैया मेरे पास कोई भी दो फ्रैक्शंस हो, बड़े बड़े फ्रैक्शंस हो, और उनको मैं कंपेयर कर पाऊं फटाक से, आसानी से बता पाऊं कि भाई मेरी वैल्यू कौन सी कम है कौन सी ज्यादा है। ये बेसिकली डीआई में बहुत एप्लीकेशन एप्लीकेबल है, इसके सवाल डायरेक्ट भी एग्जाम में आ सकते हैं। तैयार हो सीखने के लिए? ईमानदारी से बताओ। विशाल जी करें सर सीट नहीं देते हैं। नहीं बेटा सीट देते हैं। अब ये नया प्लेटफॉर्म मेरे लिए अनअकैडमी, तो यहाँ पर हम प्राइवेट ग्रुप्स नहीं बना सकते हैं, प्लेटफॉर्म के कुछ नियम कानून होते हैं, तो वो ग्रुप अनअकैडमी के थ्रू बना के ही फिर उसमें पीडीएफ शेयर की जाएंगी, ठीक है। तो अभी बोल दिया मैंने ऑलरेडी। जैसे हम पहले क्या था कि अपना प्राइवेट ग्रुप बना के और उसमें आपको डाल देते थे, शीट्स रोज आती रहती थी। अभी वो ग्रुप प्राइवेट हम खुद से नहीं बना सकते हैं, वो अनअकैडमी टीम बनाएगी, फिर हम उसमें डालेंगे पीडीएफ। तो थोड़ा सा वक्त दीजिए हमें।
ऑल राइट, चलो आप पढ़ लो, पहले कुछ सीख के जाओ, आ जाए हो तो। ग्यारह बाईस ऑलरेडी हो गए, तो मैं आपको कुछ सिखाने जा रहा हूँ, बहुत ध्यान से धैर्य के साथ बैठना है सभी को, भागना नहीं किसी को। ओके, हाँ जी, अपडेट सेक्शन में डाल सकते हैं क्या? ठीक है, तो वही कर देंगे हम। चलो अब अब मैं आपको ऐसा सिखाने जा रहा हूं, थोड़ी देर बैठ जाओ। दुनिया का कोई भी दो फ्रैक्शन अगर आपको दिया जाएगा तो आप ये बता दोगे कौन छोटा है कौन बड़ा है। अगर आप मुझे आधे घंटे दे दो तो दे दोगे? चलो आओ, तो बहुत ध्यान से देखिएगा मैं क्या समझाने जा रहा हूं। किसी भी फ्रैक्शन में दो चीजें होती हैं, एक होता है न्यूमरेटर और एक होता है डिनोमिनेटर। कोई भी फ्रैक्शन ऐसे ही होता है, जैसे मैं कहूं मेरे पास है 110 बटे एक सौ तैंतीस, क्या है ये न्यूमरेटर कहलाता है, ये डिनोमिनेटर कहलाता है। अब ध्यान से देखिएगा, जब मेरे पास कोई न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर है तो दो चीजें मैं समझाऊंगा आपको कि एक न्यूमरेटर है एक डिनोमिनेटर है। मान लिया मैंने कहा आपसे कि यही न्यूमरेटर मैं बढ़ा रहा हूं, बढ़ा दिया, और डिनोमिनेटर के साथ मैंने कुछ नहीं किया, तो आप मुझे बताओ क्या होगा ओवरऑल फ्रैक्शन में, क्या होगा? न्यूमरेटर को बढ़ाया, डिनोमिनेटर के साथ कुछ नहीं किया मैंने, नेचुरली आपको पता है फ्रैक्शन बढ़ा हुआ मिलेगा। मैं एक एग्जांपल दे देता हूं कि मैंने कहा मेरे पास यहां पर मान लेते हैं 110 बटे एक सौ तैंतीस है, मैंने न्यूमरेटर को बढ़ा के 113 कर दिया और डिनोमिनेटर को 133 ही रखा। ये तो कोई भी बता देगा यार कि न्यूमरेटर बढ़ा है तो उसी संख्या से अगर डिवाइड करो तो आप थोड़ी बड़ी वैल्यू आएगी, क्योंकि ये 113 खुद क्या है, 111 प्लस 2 है, तो 111 बटे एक सौ तैंतीस तो होगा ही होगा, सॉरी 110 बटे एक सौ तैंतीस तो होगा ही होगा, तीन और आ गया तो थोड़ा दशमलव में वैल्यू बढ़ जाएगी। तो इसको ध्यान रखना है आपको कि किसी भी फ्रैक्शन में अगर सिर्फ न्यूमरेटर बढ़ जाए तो फ्रैक्शन की वैल्यू क्या होती है, बढ़ जाती है, डिनोमिनेटर तो कुछ कर ही नहीं रहा है। ओके, अब एक बात बताओ, अगर मैं कहूं मेरे पास न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दिया हुआ है और मैं बोलूं कि न्यूमरेटर के साथ कोई बदलाव नहीं होगा लेकिन मेरा डिनोमिनेटर जो है वो बढ़ जाए। अब एक बात बताओ, किसी भी फ्रैक्शन में, जैसे मैंने कहा मेरे पास 110 है बटे 133 है और मैंने कहा इस फ्रैक्शन में न्यूमरेटर नहीं बदलूंगा लेकिन मैं डिनोमिनेटर बढ़ा के 143 दूंगा। अब अगर आप एक बड़ी संख्या से डिवाइड करोगे सेम वैल्यू को तो क्या वैल्यू कम आएगी? यस। तो आपको ये क्लियर हो गया कि जब भी ऐसा होगा तो डिनोमिनेटर बढ़ेगा, जब न्यूमरेटर चेंज नहीं होगा तो फ्रैक्शन, ये क्या है फ्रैक्शन, ओवरऑल फ्रैक्शन को क्या हो गया, आप जो फ्रैक्शन है ये सेकंड वाला फ्रैक्शन पहले फ्रैक्शन के रेस्पेक्ट में क्या हो गया, यहां बढ़ा यहां कम हुआ। अब आते हैं तीसरे केस में, आप कहोगे मेरा जो न्यूमरेटर है वो मैं घटा दूं, मैं डिनोमिनेटर को सेम रखूं। एक मिनट, न्यूमरेटर डिनोमिनेटर है, मैंने कहा न्यूमरेटर को मैंने घटाया, डिनोमिनेटर के साथ कुछ नहीं किया, घटेगा न्यूमरेटर तो अब मैं लिखूंगा नहीं कि ये वैल्यू डिक्रीज होगी। ये इनवर्सली प्रोपोर्शनल वगैरह ये शब्द मत बोलो बेटा, आप बस देखो, शब्द नहीं बोलना है। हम कह रहे हैं न्यूमरेटर कम किया तुमने, डिनोमिनेटर के साथ कुछ नहीं किया, अगर पॉजिटिव फ्रैक्शन है तो फ्रैक्शन की वैल्यू कम हो गई। जैसे आपने कहा मेरे पास 110 बटे एक सौ तैंतीस है, और इसको आपने क्या किया, 108 बटे 133 कर दिया। जाहिर सी बात है अगर न्यूमरेटर कम हो गया तो वैल्यू डिक्रीज हो गई, ओवरऑल वैल्यू डिक्रीज हो गई, यहां पर लिख दिया। एक चौथा केस भी है, नीचे लिख देते हैं कि अगर मेरे पास न्यूमरेटर हाँ नहीं आ रहा है, चलो अगले पेज में लिखते हैं, ठीक है, अगले पेज में लिखते हैं कि न्यूमरेटर बटे डिनोमिनेटर है, मैंने डिनोमिनेटर को कम कर दिया मान लिया, न्यूमरेटर के साथ कुछ नहीं किया। अगर मैं डिनोमिनेटर को कम कर रहा हूं तो क्या होगा, डिनोमिनेटर कम होगा तो न्यूमरेटर बढ़ेगा, न्यूमरेटर सॉरी कह रहा हूं, ओवरऑल फ्रैक्शन क्या होगा, बढ़ जाएगा। ये समझ में आ रहा है? जैसे 110 बटे 133 है और मैंने कहा यहां पर आप 110 बटे 121 कर दो, तो नेचुरली न्यूमरेटर वही है लेकिन अब डिवाइड एक छोटी वैल्यू से कर रहे हैं तो वैल्यू बड़ी आएगी, बढ़ गई, राइट। तो अब मैं इस चीज को समराइज करके एक भाषा बोलना चाहता हूं, बहुत सिंपल सी भाषा, और वो सिंपल सी भाषा यह है कि इन चार केसेस में बहुत डेफिनेट कंक्लूजन है, और वो क्या है हम समझते हैं। पहला क्या हो रहा है बेसिकली, हमने जो सीखा है कि अगर हमारा फ्रैक्शन पॉजिटिव है, पॉजिटिव फ्रैक्शन है, यानी धनात्मक भिन्न अगर आपके पास है, एफ एन का मतलब फ्रैक्शन, आप चाहो तो इसको मैं ऐसे लिख देता हूं, अगर मेरे पास एक पॉजिटिव फ्रैक्शन है यानी धनात्मक भिन्न है, तो दो चीजें मैं लिख रहा हूं कि एक मिनट, इस भाषा को, शब्द को अपनी कॉपी में आपको जरूर लिखना है, ठीक है, कि increasing numerator, increasing numerator tries to increase the fraction value, tries to increase the fraction, fraction का मतलब वैल्यू ऑफ द फ्रैक्शन। यहां मैं लिख रहा हूं decreasing numerator, decreasing numerator tries to decrease the fraction. ये बात समझ में आई? समझो इस बात को। बट अगर न्यूमरेटर डिनोमिनेटर साइमल्टेनियसली चेंज हो गए तो क्या करें? नरेश जी थोड़ा वेट करें, हाँ जी पहले वेट करें बेटा। जैसे जब आपकी शादी फाइनल होगी ना तो पहले रोका होता है, रोक लिया दोनों पार्टीज को, रोका। हमारे यहाँ नहीं होता है सब, रोका नाम का फंक्शन है, हमारे यहाँ बरीक्षा होती है। तरह तरह के सिस्टम बनाए गए हैं कि कैसे लड़की वाले आके लड़के वालों को खूब पैसे दे के जाएं, ठीक है। पहले एक बरीक्षा होती है, उसमें आते हैं तो पैसे का, उसमें कुछ कुछ लोग बुलाए जाएंगे, फिर उसमें पैसे का बंटवारा होगा। <laughs> छेका बोलते हैं आपके यहाँ? हाँ मैं यूपी से ही हूँ अभिषेक जी, यूपी से ही हूँ।
हम्म, तो अभी धीरे धीरे करना है, है ना। रोका, पहली बार किसी ने बोला रोका हो रहा है, हमका रोका क्या होता है? तो कह रहा रोका मतलब रोकना, दोनों पार्टियां मतलब अब रुक गई, अब नई शादियां नहीं खोजना है <laughs> कुछ दिन होता है, ये एक तरह से बुकिंग हो गई है। हम कहा अच्छा अच्छा अच्छा, हमारे यहाँ भी होता है बरिच्छा टाइप का, उसका नाम होता है बरिच्छा, ठीक है। <laughs> ट्राइज टू इंक्रीज। देखो इन सब कस्टम्स को बनाया गया था बहुत अच्छा सोच समझ के, लोगों ने उसको करप्ट कर दिया आगे, वो पूरा मॉनिटरी हो गया सब कुछ। इस कस्टम्स बनाए वो सोच समझ के गए थे, ठीक है, और उस कस्टम को हमने ऐसा मॉडिफाई कर दिया ना कि it's become a game of distributing money. इनको हाँ फूफा जी इनको एक हजार दो, उनको पाँच सौ एक दो, और नाराज हो जाते हैं उसमें लोग, हमको बताओ उनको पाँच सौ एक मिला, हमको दो सौ इक्यावन ही देके चला गया, <laughs> ठीक है। चलो अब आ जाओ इधर, दो, दो और, दो और बातें मैंने बोली हैं कि increasing, increasing denominator, increasing denominator tries to क्या करता है, अगर डिनोमिनेटर बढ़ता है तो फ्रैक्शन के साथ क्या करता है, फ्रैक्शन को घटाने की कोशिश करता है। ध्यान से सुनना, डिनोमिनेटर बढ़ा, मान लिया कोई वैल्यू है, डिनोमिनेटर बढ़ गया, फ्रैक्शन गिर जाएगा, केवल denominator, increasing denominator tries to decrease the fraction. ये बात बहुत कमाल की है, छोटी-छोटी बात लिख रहा हूं जो, इसी से पूरा केस डेवलप होगा अभी। फिर हम कहेंगे decreasing denominator tries to, tries to का मतलब है ट्राई करता है, ये अपनी कोशिश करता है, अब हो ना हो वो बात अलग है, ठीक है, क्योंकि और भी फैक्टर्स हैं वो देखेंगे। Tries to increase overall fraction, ये बात समझ में आई सभी को, इंक्रीज द फ्रैक्शन। ये चार बातें अगर पकड़ में आ गई हैं तो आपको मैं अभी ऐसा कुछ सिखा दूंगा कि आप, आपको मजा आ जाएगा फिर, ठीक है। चार बातें समझ में आ गई सभी को? बोलोगे मेरे साथ, जहां भी बैठे हो अपनी सीट पे बोलो, मैं भी बोलूंगा आप भी बोलो, बोलो मुंह से बोलो, ठीक है। तो मैं कह रहा हूं इंक्रीजिंग न्यूमरेटर पूरे फ्रैक्शन की वैल्यू को बढ़ाने की कोशिश करता है। Increasing numerator tries to increase overall fraction, समझ के। Increasing denominator tries to decrease overall fraction, decreasing numerator tries to decrease overall fraction, in, uh, and decreasing denominator tries to increase overall fraction. ये बात समझ में आ गया सभी को? ये बात रिपीट करके समझ लेना कहानी की तरह बिल्कुल, कि जैसे सोचो तो दिमाग में पिक्चर चल रही है कि ऐसा क्यों हो रहा है, रटना नहीं है इसको, समझना है, समझाया मैंने आपको।
तो कैसे हो गया? बढ़ता हुआ न्यूमरेटर पूरे फ्रैक्शन को बढ़ाने की कोशिश करता है, घटता हुआ न्यूमरेटर पूरे फ्रैक्शन को घटाने की कोशिश करता है, बढ़ता हुआ डिनोमिनेटर फ्रैक्शन को घटाने की कोशिश करता है और घटता हुआ डिनोमिनेटर फ्रैक्शन को बढ़ाने की कोशिश करता है। वाह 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 वाह, क्या लाइनें हैं, क्या लाइनें हैं। अब आते हैं, ये कोशिश है, कोशिशें कामयाब होती नहीं है कई बार। लेट्स से तुम्हें कोई पसंद है पर पापा को नहीं पसंद होगा, माता जी को पसंद नहीं होगा, फिर तो अभी ऐसा थोड़ा ना कि ये हो गया, ये हुआ नहीं है, कोशिश है, हम्म कोशिश है। तो अब लेट्स सी कि रियल लाइफ में क्या होता है। क्या रियल लाइफ इतनी आसान होती है? नहीं, कभी-कभी हो जाती है। जैसे देखो ध्यान से, एक न्यूमरेटर है, एक डिनोमिनेटर है, पॉजिटिव फ्रैक्शन है। आपने कहा न्यूमरेटर को बढ़ाया और डिनोमिनेटर को घटाया। बहुत ध्यान से देखना। अब मैं दोनों काम कर रहा हूं क्योंकि रियल लाइफ कॉम्प्लेक्स है, अभी सिंगल सिंगल कर रहे थे, अब हम आ गए कि दोनों हो रहे हैं। अब यहां देखो क्या हुआ, मान लिया तुमको कोई लड़की पसंद है, तुमने अपने घर वालों को बोला, तो तुम जाहिर सी बात है लड़की तुम्हें पसंद है, तुम शादी करना चाहते हो, यस। यहां गए घर वाले, डिनोमिनेटर डिक्रीजिंग है, ओवरऑल फ्रैक्शन बढ़ाने की कोशिश करेगा, यस, देखो बात बन गई, दोनों तैयार हो गए। अब अगर दोनों तैयार हो गए तो क्या होगा, फ्रैक्शन तो बढ़ा हुआ ही होगा। ये केस क्या है, डेफिनेट केस है, कोई कॉम्प्लेक्सिटी कॉम्प्लेक्सिटी नहीं है। इट्स लाइक वो अरेंज मैरिज, वो मैरिजेस जो लव से अरेंज हो जाती है। कैसे? सेम कास्ट है, घर वालों को बता लेता दहेज भी मिल जाएगा, अच्छा लड़की खाना भी बना लेती है, अच्छा अच्छा सुंदर भी है, हाइट भी पांच पांच है, बस सही है, ठीक है, तो सोने पे सुहागा हो गया, सारी चीजें हो गई, लड़के की बात हो गई और done. So it's like that. Okay everything, let's see, fraction देख लेते हैं कि 111 बटे 123 मेरे पास है, ये हो गया मेरे पास मान लिया 121 और ये हो गया मेरे पास 117। ध्यान से देखो, आपने कहा ये बढ़ गया भाई साहब, न्यूमरेटर जब बढ़ता है तो फ्रैक्शन को बढ़ाने की कोशिश करता है, डिनोमिनेटर देखो 123 से 17 कम हो गया, घटता हुआ डिनोमिनेटर भी फ्रैक्शन को बढ़ाने की कोशिश करता है, दोनों बढ़ाना ही चाहते हैं तो बढ़ जाएगा, कोई टेंशन ही नहीं है, सब काम बन गया। रितिका जी कह रहे हैं जॉब हो लड़की, ऐसा नहीं है, जॉब होने पे भी पंगा हो जाता है, पहला तो सेम कास्ट होना चाहिए, ठीक है, है ना। इंडिया में caste is still very big thing, very big thing, okay, but things are changing, specially अगर दोनों लोग जॉब करें तो बहुत कुछ बदल रहा है, ठीक है। एनीवे लेट्स कम बैक, होप ये केस समझ में आया। तो जब भी कोई सवाल आएगा जिसमें न्यूमरेटर बढ़ रहा हो डिनोमिनेटर कम हो रहा हो तो कोई टेंशन नहीं है, कैसा भी फ्रैक्शन आप दे दो। जैसे मैं तुमको एक बहुत बड़ा फ्रैक्शन दे दूं, one two three nine eight six seven और two three eight six seven eight nine, ठीक है, और मैंने यहां पर तुम्हें क्या दिया, one two four nine six seven eight, और यहां तुम्हें दिया two two eight seven nine eight seven. बताओ जरा, क्या इस फ्रैक्शन से घबरा जाओगे? नहीं। आपको यहाँ वन टू थ्री से शुरू है, यहाँ वन टू फोर से शुरू है, डिजिट्स बराबर हो गई, ये बढ़ा, यहाँ पर टू थ्री एट सिक्स है, ये कम हुआ, टू टू एट सेवन ये कम हुआ, ये बढ़ा ये घटा तो क्या हो गया, ओवरऑल बढ़ जाएगा। आंसर क्या हो गया ये, कोई दिक्कत नहीं है, नो कॉम्प्लेक्सिटी। ओके, सौरभ जी वो क्या कह रहे हैं, काश मैं अपने प्यार को प्रपोज कर पाता, कास्ट और इस बेरोजगारी ने बंदिशें ला दी। अरे प्रपोज करने में क्या था, वो तो कर ही लेते। <laughs> ठीक है, it's good to propose and get in no, then keep regretting whole life that I should have proposed. Propose करते हुए खुद ही मना कर देती तुम्हें। अभी तुम्हें प्रॉब्लम क्या है पता है तुमको? तुमको ये लग रहा है कि तुम प्रपोज करते और वो मान जाती तो वो मेरी हो जाती और नहीं हो पाई, पर ऐसा है नहीं बेटा, ये गलत फहमी में मत जियो, इसलिए कर लेना चाहिए प्रपोज। तुम दस प्रपोजल मारोगे, नौ में रिजेक्ट हो जाओगे। वो जो सपने तुम देखते हो ना, <laughs> ठीक है, वो झूठे होते हैं, मोस्टली झूठे होते हैं। ट्राई तो करो पहले। <laughs> ठीक है, आते हैं अगले केस में, राइट। एन और डी, मैंने कहा देखो न्यूमरेटर कम हो गया, डिनोमिनेटर को देखो, डिनोमिनेटर बढ़ गया। इस केस को देखना, इस केस को ध्यान से देखना। हम्म, क्लियर। एक रिश्तेदार है, वो आए तुम्हारी शादी के लिए कोई रिश्ता दिखाने, तुमने भी ना कर दिया, इंटरेस्ट नहीं शो किया, घर वालों ने भी इंटरेस्ट शो नहीं किया। बढ़ता हुआ डिनोमिनेटर का क्या मतलब है? न्यूमरेटर इसको घटाना चाह रहा है, बढ़ता हुआ डिनोमिनेटर भी इसको घटाना चाह रहा है, तो वो रिश्ता क्या हो गया, कैंसिल हो गया। दोनों ने ना कर दिया तो कोई टसल ही नहीं है। तो इसको समझना केस, जैसे मैंने कहा मेरे पास है नंबर 237, 488, और मैंने कहा मेरे पास नंबर है 221 डिवाइडेड बाई 493। देखो 237 से 221 घट गया, 488 से 493 बढ़ गया। ये घटेगा, फ्रैक्शन को घटाना चाहेगा, ये बढ़ेगा डिनोमिनेटर, ये भी फ्रैक्शन को घटाना चाहेगा, फ्रैक्शन घटा हुआ मिलेगा यानी पहला वाला बड़ा होगा। Is it easy और नॉट? यस। तो यहाँ पर कोई कॉम्प्लेक्सिटी आपको मिल रही है? नहीं मिल रही है। और जिंदगी इतनी भी आसान कहाँ होती है, ठीक है। अब आते हैं असल, असल जिंदगी में, असली जिंदगी। ये तो भैया बड़ी खूबसूरत कहानी अभी तक चल रही थी। पहले ये चार कहानियां इतनी खूबसूरत, उसके बाद ये दो कहानियां भी खूबसूरत हैं, कोई टेंशन नहीं है। असली जिंदगी कैसी होती है मैं दिखाता हूँ। असली जिंदगी कुछ ऐसे होगी। न्यूमरेटर है, डिनोमिनेटर है, न्यूमरेटर बढ़ जाएगा, तुम उसको पसंद करते हो, घर वाले नहीं करते, लो कांड हो गया।
बढ़ता हुआ न्यूमरेटर फ्रैक्शन को बढ़ाना चाहता है, ठीक है। मैं कलर थोड़ा मुझे चेंज करना पड़ेगा यहाँ पर to explain you little better. I will use two different colours. तो ग्रीन से ले लूंगा या ऐसे ले लूंगा। देखो यहाँ पर अब ये बढ़ता हुआ फ्रैक्शन इसको बढ़ाना चाहेगा न्यूमरेटर, और घर वाले ये भी बढ़ रहा है। क्या होगा इसका परिणाम कोई बताएगा मुझे? क्या फ्रैक्शन बदलेगा ही नहीं? फ्रैक्शन बढ़ेगा या घटेगा? क्या फ्रैक्शन बढ़ेगा या फ्रैक्शन घटेगा, या कुछ बोल नहीं सकते? ओके, अभिषेक जी कह रहे हैं पहला मास्टर जिसकी इंग्लिश तगड़ी है। हाँ बहुत तगड़ी है मेरी इंग्लिश, सीरियसली, स्पेशली कम्युनिकेशन। हाँ जी, क्योंकि मैंने कोई इंग्लिश स्पीकिंग कोर्स नहीं किया इसलिए। <laughs> ठीक है। क्या होगा नहीं पता, जाओ घर पे बोल दो कभी कि मुझे वो पसंद है, कास्ट सेम नहीं है, <laughs> कांड हो जाएगा पूरा। We can't say, ऐसा नहीं घर वाले मानते नहीं, मान जाते हैं, ठीक है, बट कभी कभी नहीं भी मानते हैं। तो अब देखो यहाँ कहानी क्या है, इसका मतलब क्या है भाई, ये कहानी खुद से नहीं सुलझने वाली, सुलझेगी क्या? नहीं। तुमने कहा करनी है, घर वालों ने कहा नहीं करनी है, करके दिखा हिम्मत है तो फंस गया मामला। कौन चाहिए? कोई तो चाहिए जो इस मामले को सेटल करा पाए, भले ही ना हो या भले ही हाँ हो, कोई तो हो, एक, एक बंदा कोई आए बीच में। ये, आ, ये तो बहुत खतरनाक स्थिति है, ठीक है फूफा जी, <laughs> ठीक है, कोई मीडिएटर आएगा। गणित में खैर इतनी समस्याएं नहीं है, गणित में जो मीडिएटर है वो है परसेंटेज चेंज, और वो कैसे डिसाइड कर देगा क्लियरली कि भाई देखो ओके ऐसे होगा। जैसे मैं आपको एग्जांपल दे रहा हूँ, मैंने आपको एक फ्रैक्शन बताया था, याद है आपको? क्या फ्रैक्शन था वो? एक सौ दस, एक सौ दस ही था बटे एक सौ तैंतीस था, यहां था आपका एक सौ इक्कीस बटे एक सौ छियालीस। हमें करना क्या है अब, यहां इस फैसले को करने का Maths में एक तरीका है, और Maths में जो तरीका बहुत सिंपल है कि आपको ये तो पता है कि ये दोनों रस्सा कसी कर रहे हैं, दोनों फोर्स एक दूसरे के अपोजिट काम कर रहे हैं। अब जो फोर्स स्ट्रांग होगा वो बात बन जाएगी, राइट। दोनों एक दूसरे के अपोजिट काम कर रहे हैं, बट अपोजिट काम करने का मतलब ये थोड़ा ना कि दोनों इक्वल फोर्स होंगे। कोई फोर्स होगा जो बड़ा होगा वो मान जाएगा। जैसे घर में मान लिया क्या होता है, घर में आप देखो मम्मी पापा दो लोग होते हैं, अक्सर घरों में क्या होता है पापा के फैसले ही माने जाते हैं, मम्मी थोड़ा दबाव जरूर बनाती है बट उनका <laughs> कौन सुनता है, ऐसा परिवेश है। तो माता जी रजिस्ट जरूर कर देंगे, लेकिन पिताजी का वेटेज ज्यादा होता है हमेशा, तो पिताजी की बात मान ली जाती है। मानते हो कि नहीं मानते हो? ठीक है।
तो ऐसे ही रेजिस्टेंस एक अलग चीज है। जैसे आपने देखा होगा कि कोर्ट में कई बार केसेस होते हैं तो उसमें वो होता है कि फैसला जो है वो सुनाया गया तीन दो के मत से जजमेंट हुआ, दो जज अगेंस्ट भी थे तो भी तीन ने कहा कि नहीं ऐसा होना चाहिए, वैसा हुआ। It's like that. तो रेजिस्टेंस कोई जरूरी नहीं है कि इस डिसीजन को रोक पाए, हो सकता है न्यूमरेटर की बात ही मानी जाए, हो सकता है डिनोमिनेटर वाली बात ही मानी जाए। तो परसेंटेज के केस में वी हैव टू, यहां पर परसेंटेज चेंज वो काम करा देता है। जैसे ये आपके सामने दो वैल्यू लिखी, आप देखो न्यूमरेटर का परसेंटेज चेंज कितना है, बताओ कितना है। 110 से 121, 10 बदल गया, 10 बदला है, 11 बदला, 11 का बदलाव है, 11 का बदलाव परसेंटेज के हिसाब से 10% का है। यहां जब आप आओगे तो देखना ध्यान से, आपको बस सिर्फ ये देखना है कि ये 10% से बड़ा है या 10% से छोटा है। आप कहोगे 133 में अगर मैं 10% जोड़ दूं, या ऐसे देखो 13 जोड़ना है, 13 जो 133 का 10% 13.3 होता है उससे छोटा है, तो ये लेस देन 10% है। हमें बस ये पता लगाना होता है कि न्यूमरेटर वाला परसेंटेज चेंज बड़ा है या डिनोमिनेटर वाला परसेंटेज चेंज बड़ा है। अगर केस ऐसा हुआ कि दोनों फोर्सेस अपोजिट डायरेक्शन में, न्यूमरेटर बड़ा डिनोमिनेटर बड़ा, दोनों फोर्सेस अपोजिट डायरेक्शन में, तो हमें देखना है किसका परसेंटेज चेंज ज्यादा मैग्नीट्यूड का है। दोनों को एग्जैक्टली नहीं निकालना है, आपको कंपैरिजन करना है बस। जैसे यहां पर आपने ये एग्जैक्ट देख लिया 10%, ये देख लिया लेस देन 10%, तो ये काफी है यहां पर बोलने से कि न्यूमरेटर का परसेंटेज चेंज डिनोमिनेटर से बड़ा है। तो अगर परसेंटेज चेंज के मामले में न्यूमरेटर डिनोमिनेटर को बीट कर रहा है तो बात न्यूमरेटर की ही मानी जाएगी। तो यहां अगर मैं इस केस में बात करूंगा तो आपका जो न्यूमरेटर है वो क्या कर रहा है, बढ़ रहा है, फ्रैक्शन को बढ़ाने की कोशिश करेगा। तो इसकी जो बढ़ाने की कोशिश है ये बड़ी है इस डिनोमिनेटर के घटाने की कोशिश से, इसलिए न्यूमरेटर विजेता बनेगा और फ्रैक्शन बढ़ा हुआ मिलेगा। अगर आप इसकी प्रैक्टिस कर लो तो विद इन सेकेंड्स आप देख के बोल दोगे कि भाई ये 10% का चेंज है, 10% से कम है, न्यूमरेटर डोमिनेट करेगा, न्यूमरेटर बढ़ रहा है तो बढ़ा हुआ फ्रैक्शन ही होगा, खत्म, नो CALCULATION रिक्वायर्ड। एक और एग्जांपल दूं आपको, सेम चीज मैं डिक्रीज वाले केस में आपको दिखा दूं। मान लिया न्यूमरेटर कम हो रहा है और मान लिया डिनोमिनेटर भी कम हो रहा है, इस केस में क्या होगा, 7-8 डिजिट का नंबर हुआ तो परसेंटेज निकालने में भी टाइम लगेगा। शुभमय, आप मुझे बताओ कि 8 डिजिट के कौन से नंबर का फ्रैक्शन तुमसे आज तक पूछा गया, पहली बात। तो जब आप केसेस बनाने लगते हो ना दिमाग में तो कुछ भी बना देते हो, ठीक है। बताओ आप मुझे 7-8 डिजिट के किस फ्रैक्शन का कंपैरिजन आज तक SSC ने आपसे पूछा है, बता दो मुझे। और अगर वो पूछ बैठेंगे तो मैं गारंटी दे रहा हूं तुमसे तेज तब भी कोई नहीं लगा पाएगा, क्योंकि तुम तो परसेंटेज की अप्रोक्सीमेट वैल्यू जज करोगे, निकाल देंगे, मैं आपको बता रहा हूं निकाल देंगे।
आठ डिजिट का तुम लिख दो, हम निकाल देंगे। आप दोनों फ्रैक्शन बता दो मुझे, सोच के बता दो अभी, वो भी निकाल दूँगा मैं। प्रोसेस समझो, ऐसे आप अननेसेसरी केसेस क्रिएट मत करो, और आएँगे अगर ऐसे तो वो आप कर लोगे, बाकी लोग नहीं कर पाएँगे, चिंता मत करो, क्योंकि परसेंटेज चेंज देखना इतना मुश्किल नहीं होता है, एग्जैक्ट निकालना ही नहीं होता है, हमें तो आइडिया लगाना है, लगा लेंगे। चलो इधर आओ, पहले मैंने इस केस को समझाना है अब आपको। इस केस में क्या होगा, ये घटा, न्यूमरेटर घटा रहा है घटेगा, डिनोमिनेटर घट रहा है तो डिनोमिनेटर इसको बढ़ाना चाहेगा। यहाँ भी मामला फंसा हुआ है, हमें नहीं पता है, वी डू नॉट नो कि यहाँ क्या होगा, सेम कहानी है। तो यहाँ भी हमें क्या करना पड़ेगा, जैसे मैं आपके सामने लिखूं यहाँ पर चौदह सौ सत्तर बटे पंद्रह सौ बयालीस, बहुत ध्यान से देखना, चौदह सौ सत्तर बटे पंद्रह सौ बयालीस, और मैं यहाँ पर लिख रहा हूं तेरह सौ, और यहाँ पर मैं वैल्यू लिख रहा हूं आपके सामने तेरह सौ अस्सी। अब बहुत ध्यान से देखना मेरी बात को, दो फ्रैक्शन आपके सामने मैंने लिखे हैं, इसको आप तेरह सौ दस कर दो, तेरह सौ ग्यारह कर दो, ये घटा, ये भी घटा, ये वाली कहानी बन गई, क्योंकि ये घटा तो ये घटाएगा, ये घटा तो बढ़ाएगा। अब कौन डोमिनेट कर रहा है देखना है। आप इसका परसेंटेज चेंज बस मेंटली सोचो क्या है, राइट। ध्यान से देखो, आप कहोगे चौदह सौ सत्तर अगर तेरह सौ ग्यारह हो गया, इसका दस परसेंट एक सौ सैंतालीस होता है। अगर मैं इन दोनों का अंतर देखने की कोशिश करूँ तो एक सौ सैंतालीस से ज्यादा है, ये मोर देन टेन परसेंट है, राइट। चेंज, सॉरी कर लो इसको, हाँ मोर देन टेन परसेंट है चेंज, ठीक है, है कि नहीं है? यस। बट दस परसेंट की बात करें, एग्जैक्ट चेंज आप देख लो, आप बताओ मुझे कितना है ये। आप कहोगे चौदह सौ सत्तर तेरह सौ ग्यारह की बात करेंगे तो एक सौ उनसठ का चेंज है। एक सौ उनसठ का चेंज दस परसेंट से बड़ा चेंज है, दस परसेंट से बड़ा चेंज है। अब डिनोमिनेटर में आओ, डिनोमिनेटर में आप कहोगे पंद्रह सौ बयालीस मेरा तेरह सौ अस्सी हो गया, ठीक है, एक सौ बासठ का चेंज है, ये भी चेंज दस परसेंट से बड़ा है। अब मामला पता है यहाँ कहाँ फंसेगा, केवल दस दस परसेंट देख के बात बनी नहीं, अगर एक ज्यादा है एक कम होता तो बात बन जाती। जैसे मान लिया ये वैल्यू मैं कहता कि तेरह सौ इक्यासी है, तो हम बोल देते कि ये लेस देन टेन परसेंट है, ये मोर देन टेन परसेंट है। यहाँ दोनों दस दस परसेंट से ज्यादा, तो ये क्लोज है, बट परेशान नहीं होना, ये भी कर डालेंगे। हमें बस देखना है कौन सी वैल्यू बड़ी है। कैसे देखेंगे आप ध्यान से देखिएगा। आप पहले देखो दस परसेंट इसका कितना आएगा, एक सौ चौवन दशमलव दो। अगर मैं इसमें से दस परसेंट हटा दूँ तो कितना बचा मेरे पास, सात दशमलव, एक सौ चौवन दशमलव दो में सात दशमलव आठ, यानी दस परसेंट से सात दशमलव आठ ज्यादा है। ये वैल्यू देखना, ये दस परसेंट से जो एक सौ सैतालीस है उससे बारह ज्यादा है, तो आप कहोगे ये बारह ज्यादा है।
अब 10 परसेंट अगर मैं दोनों का हटा दूँ तो अब कंपैरिजन मेरा है 12 का ऊपर और 7.8 का नीचे, लेकिन मुझे परसेंटेज देखना है। तो 12 का परसेंटेज आपको निकालना है 1470 पे और 7.8 का परसेंटेज आपको निकालना है 1542 पे। ये सब लिखना नहीं पड़ेगा प्रैक्टिस के बाद। आप मुझे बताओ कौन सा परसेंटेज चेंज ज़्यादा होगा? ये वाला। बड़ी वैल्यू छोटा बेस, छोटी वैल्यू बड़ा बेस, ये डेफिनेटली कम है। आप वही लगा लो, 12 से ये कम हुआ, ये बढ़ गया, तो ये वैल्यू तो कम ही हो जाएगी ना। न्यूमरेटर डिनोमिनेटर का डिफरेंस चेक करके कर सकते हैं? नहीं, यहाँ एलसीएम निकालने का वक्त नहीं है बेटा, वो सब काम मत करो, बड़े फ्रैक्शंस में काम नहीं करता वो, ठीक है। वो सब बहुत ऐसी ट्रिक्स जबरदस्ती की बना दी गई हैं जो कभी कभी काम करेगा। मैं आपको कुछ ऐसा सिखा रहा हूँ जो हमेशा काम करेगा, ठीक है। ये चीज जो मैं कर रहा हूँ ये बहुत कॉम्प्लेक्स केस सिखा रहा हूँ अभी आपको, बट ये मेंटली करना पॉसिबल है, बस प्रोसेस समझो, बाकी स्पीड का मामला है वो धीरे धीरे आ जाएगा प्रैक्टिस के साथ। मैंने बोला कि पहले मैंने 10-10 परसेंट को कंपेयर करके कोशिश करी, क्योंकि मुझे दिख रहा था कि ये जो चेंज है ये 10 परसेंट के आसपास हो सकता है, 10 परसेंट सबसे आसान है। रितिका जी करें ऐसे कंफ्यूजन हो जाती है कहीं एग्जाम में भूल गए तो। रितिका जी, सीखी हुई चीज आदमी नहीं भूलता है, ठीक है। साइकिल चलाना एक बार आप सीख लेते हो, अब 10 साल बाद चलाओगे तो थोड़ा सा दिक्कत होती है चलाने में कि पाइडल वाइडल में थोड़ा सेट करना, भूलते नहीं हो आप। भूलती वही चीज है जो तमीज से सीखी नहीं गई है या तमीज से सिखाई नहीं गई है। सिर्फ एक गफलत पाल रखी है आपने कि हमने सीख रखा है, तो नहीं, नहीं लगेगा एग्जाम में। और अच्छी चीजें इतनी सरलता से मास्टरी होती भी नहीं, वरना सब कर लेते, फिर क्या पूछना था, फिर तो दुनिया कर लेती ना। कोशिश करिए सीखने की, रोना रोना बंद कर दो। मुझे ऐसे लोग पसंद नहीं बिल्कुल भी जो रोना रोते हैं, ये दिमाग में एग्जाम में नहीं लगेगा, काम कुछ किया नहीं एग्जाम में नहीं लगेगा। अरे काम तो करो पहले आप। जब आपको ये समझ में ना आए तब बोलो प्रॉब्लम है, और जब समझ में आए ना तो उसके बाद लग जाओ इसके प्रैक्टिस करने में। मैं दो फ्रैक्शन को देख के बता दूँगा कि कौन बड़ा है कौन कम, कलम भी नहीं उठाऊँगा, आप दे दो जितना बड़ा देना है। अब ऐसा भी नहीं कहूँगा कि भाई आपने कैलकुलेटर ले लिया और कैलकुलेटर लेके दो ऐसे फ्रैक्शन बनाए जो बहुत करीब हैं, वो भी दशमलव के तीन अंक बाद तक, तो मैं कोई सुपर ह्यूमन तो हूँ नहीं, तो मैं भी नहीं निकाल पाऊँगा मेंटली। बट जो प्रैक्टिकली एग्जाम में फ्रैक्शंस आते हैं वो कभी इतना क्लोज नहीं होते, कभी इतना क्लोज नहीं होते। दे हैव लिटिल गैप्स, उतना गैप होता है कि आप दिमाग से कर सकते हो। और कभी-कभी ऐसा मामला फंसता है, बहुत रेयर केस में फंसेगा तो ठीक है, there are ways, cross multiplication एक तरीका है फिर तो, वो तो और कोई तरीका नहीं है फिर तो, बट इससे काम बन जाएगा। तो आओ इधर जरा ध्यान से।
तो मैंने क्या बोला, क्या समझाया कि मुझे ये पता करना था कि भाई कौन डोमिनेट कर रहा है, कौन ज्यादा परसेंटेज से चेंज हो रहा है। तो मैंने यही समझाने की आपको कोशिश करी कि आपने देखा न्यूमरेटर डिनोमिनेटर दोनों दस दस परसेंट से ज्यादा चेंज हो रहे हैं, बात बनी नहीं। तो फिर मैंने दस परसेंट का कंपैरिजन हटा लिया और देखा उसके अलावा क्या है। दस परसेंट जब मैंने हटाया एक सौ उनसठ में से तो मुझे बचा बारह यहाँ पर। दस परसेंट जब यहाँ से हटाया तो मैंने कहा कि इसका दस परसेंट एक सौ चौवन दशमलव दो होगा, ये एक सौ बासठ से बदला यानी सात दशमलव आठ और है। दस परसेंट हटाने के बाद ये सात दशमलव आठ और है और ये बारह और है। अब मैं इनका परसेंटेज देख रहा हूं ताकि मुझे पता चल पाए कौन ज्यादा डोमिनेट कर रहा है। देखते ही पता चल जाएगा आपको। बारह बेस छोटा, न्यूमरेटर बड़ा है, बेस छोटा है, न्यूमरेटर छोटा है, बेस बड़ा है, तो नीचे का परसेंटेज चेंज कम हो गया ऊपर से, तो न्यूमरेटर यहां भी डोमिनेट कर गया डिनोमिनेटर से, और न्यूमरेटर डोमिनेट करेगा तो होगा वही जो न्यूमरेटर चाहता है। न्यूमरेटर यहां क्या चाहता है, फ्रैक्शन को घटाना चाहता है, तो फ्रैक्शन घट जाएगा, ये वैल्यू बड़ी होगी आपकी। ध्यान रखना, we have not done actual calculation, we are just comparing fractions, marking our answers. दो केस ही आपको परेशान करेंगे, जब दोनों बढ़ेंगे या दोनों घटेंगे, राइट? और कोई केस परेशान कर ही नहीं सकता, बाकी तो छह केस हम देख चुके हैं ऑलरेडी। मैं आपको कुछ रैंडम फ्रैक्शन लिख के दिखाता हूं। सात सौ सत्तासी बटे एक हजार अट्ठावन, आठ सौ बारह बटे ग्यारह सौ बत्तीस। देखते हैं कौन बड़ा कौन छोटा है। A B, A more than B, A equal to B, A less than B, none. जरा बताओ आंसर क्या है। इसको बोलते हैं ए बी सी डी। मैं पोल दे रहा हूं, कलम ना उठाओ तो अच्छा है, कलम ना उठाओ तो ही अच्छा है। मैंने रैंडमली फ्रैक्शन लिखा, मैंने सोचा भी नहीं है कि मैं क्या लिख रहा हूं। I have not tried to adjust it, randomly लिखा है फ्रैक्शन। बस ये ध्यान रखा कि दोनों को बढ़ाओ, न्यूमरेटर डिनोमिनेटर, ताकि वो कॉम्प्लेक्स वाला केस तो बने, है ना। तो वो तो आप भी लिख सकते हो। How to increase calculation speed? By practice, practicing more and more. ठीक है, चलो देखते हैं। हमने कहा भैया न्यूमरेटर बढ़ रहा है, डिनोमिनेटर भी बढ़ रहा है, तो वो कॉम्प्लेक्स वाला केस है कि दोनों अपोजिट डायरेक्शन में काम करेंगे। लेट्स सी कि कौन अब डोमिनेट कर रहा है। हमने कहा न्यूमरेटर को हमने देखा तो तेरह और बारह पच्चीस से चेंज हुआ। डिनोमिनेटर कितने से चेंज हुआ? आपने कहा बयालीस और बत्तीस, चौहत्तर से चेंज हुआ। अब मुझे पता करना है कौन परसेंटेज चेंज ज्यादा है। अब देखो ध्यान से, ये 25 का बेस हमारा सात सौ सत्तासी बनेगा। मेंटली बताओ कितना परसेंटेज है ये? दस परसेंट इसका, इसका एक परसेंट सात दशमलव आठ सात है, आठ मान लो। ये तीन परसेंट से थोड़ा सा ज्यादा है, मैं कह सकता हूं थ्री पॉइंट एक्स परसेंट।
नीचे आ जाओ, नीचे जो वैल्यू है ये बहुत क्लियर है कि इसका 10% 105 है, ये वैल्यू जो है ये 5% से बड़ी है, बस इसका 10% 105.8 होगा, आधा करोगे तो वो 52.9 आ जाएगा, जबकि ये 74 से बड़ा है तो ये 5% से ज्यादा बड़ा है। कंपैरिजन की बात हो रही है तो डेफिनेटली डिनोमिनेटर डोमिनेट कर रहा है। कौन डोमिनेट कर रहा है? डी। अब वही होगा जो डिनोमिनेटर चाहता है। डिनोमिनेटर अगर डोमिनेट कर रहा है तो मैं कहूँगा यहाँ डिनोमिनेटर बढ़ रहा है, और बढ़ता हुआ डिनोमिनेटर क्या करता है? फ्रैक्शन को घटा देता है, तो ये फ्रैक्शन घट जाएगा, ये वैल्यू बड़ी है, तो मेरा आंसर क्या होगा? कितने लोगों को बात समझ में आई? हमने कोई CALCULATION नहीं करी भयानक, हमने ये, ये कॉम्प्लेक्स CALCULATION है, आप किसी से भी जाके पूछ लो, हम क्रॉस मल्टीप्लिकेशन नहीं कर रहे हैं, we are not doing a cross multiplication, but we are able to mark the answer. अच्छा मैं, मैं पूछता हूं, कोई भी आप में से एक रैंडम फ्रैक्शन ऐसे लिख के बताओ जैसे मैंने लिखा है, रैंडम लिखना, कैलकुलेटर से नहीं, ठीक है। कुछ बच्चे बहुत साड़े बनने लगते हैं। एक बार कैट के लिए पढ़ा रहा था, एक बच्चा ये सब कॉन्सेप्ट पढ़ा रहा था, वो भाई साहब कैलकुलेटर निकाल के वैल्यू वैल्यू निकाल के लाए और बोले ठीक है, साड़े बन रहे थे। <laughs> ठीक है, हमने कहा ऐसा है बेटा, चलो एक प्रतीक ने एक नंबर लिखे हैं 1329 1425 लिख लेते हैं। तो उनको मैंने बोर्ड में बुलाया, शाणापन उतारा और उतनी देर में मेंटली कैलकुलेट भी कर लिया, बता दिया। <laughs> तो थोड़ा टाइम लगा, मतलब इट्स नॉट कि ओरली ऐसा फट से बोल दिया, took time because it was very close number, दशमलव के 3 अंक तक चला गया था वो लड़का, ठीक है। आप कहोगे ये बढ़ रहा है 4 से, ठीक है, ये बढ़ रहा है 3 से, ठीक है, बहुत सिंपल है। 4 का बेस ये है और 3 का बेस ये है। देखो ध्यान से, मुझे बेसिकली इनका कंपैरिजन करना है, चार बटे तेरह सौ उनतीस और तीन बटे चौदह सौ पच्चीस। यहाँ बताओ, जब परसेंटेज निकालोगे तो 100 से गुणा करोगे, वो सब छोड़ दो। 4 3 हुआ, कम हुआ, 29 क्या हुआ, 25 हुआ, 29 या ऐसे छोड़ो इसको, बहुत आसान है, इसको ऐसे देख लो। हाँ, ये कम हुआ, ये बढ़ गया, तो ये वैल्यू कम होगी ना भाई, न्यूमरेटर कम हो गया, डिनोमिनेटर बड़ा हो गया, तो डेफिनेटली ये वैल्यू कम है, ये बड़ी है, इसका मतलब ये परसेंटेज चेंज बड़ा है, तो न्यूमरेटर यहाँ डोमिनेट कर जाएगा, वही होगा जो न्यूमरेटर चाहता है। 29 33 हुआ, बढ़ा, बढ़ता हुआ न्यूमरेटर फ्रैक्शन को बढ़ाना चाहता है, बढ़ गया। समझ में आया कि नहीं? क्या किया मैंने, फिर से देखो, मैं कह रहा हूँ 4 का परसेंटेज 1329 के बेस पे बड़ा होगा तीन का परसेंटेज 1425 के बेस पर। और क्यों बड़ा होगा? क्योंकि बहुत सिंपल है। How to use this in exam is, बेटा ऐसे ही करेंगे, प्रैक्टिस करना पड़ेगा ये चीज। एग्जाम में ऐसे ही यूज करना है आपको। अगर दो फ्रैक्शन दोनों में सेम डिफरेंस आए तो वो एक अलग केस है, बट ऐसे उसको भी जानने की जरूरत नहीं है। देखो, या तो आप केस वाइज रटोगे, आप बताओ मुझे कोई कोई नंबर बता दो जिनके डिफरेंस सेम है। 123 बटे 417, ठीक है, ऐसा लिख लूं या और छोटा कर दूं, 225 कर दूं? और यहां तुम कह रहे हो मैं लूंगा 127 बटे 229। अब यहां डिफरेंस सेम वाला केस तुमने बोला ना, ठीक है, कुछ रटने की जरूरत नहीं है। यहां भी वही काम करो तुम, चार चार। आप बताओ मुझे कहां परसेंटेज चेंज ज्यादा होगा, चार 123 के बेस पे ज्यादा होगा या चार 225 के बेस पे ज्यादा होगा? जाहिर सी बात है जहां बेस कम है वहां ज्यादा होगा, ये ज्यादा हो गया, ये डोमिनेट करेगा, तो यहां न्यूमरेटर डोमिनेट कर रहा है, वही होगा जो न्यूमरेटर चाहता है। 123 से 127 बढ़ा है, बढ़ जाएगा वैल्यू। मैंने जो आपको समझाया है बेटा, वो मैंने आपको आत्मा समझा दी, शरीर नहीं समझाया मैंने तुमको, आत्मा ही समझा दी, ठीक है। तो कोई भी केस तुम उठा लो, any case in the world, जैसे शॉर्टकट आपने रटे होंगे कि भाई डिफरेंस सेम होगा तो जिसका न्यूमरेटर बड़ा होगा, अगर वो, बहुत सारे केसेस होते हैं उसमें, पता है आपको, बेस पर निकालने में टाइम लगेगा। सपना जी कैसे टाइम लग रहा है आप मुझे बताओ, कैसे टाइम लग रहा है आपको? चार का बेस 123, आप मुझसे पढ़ लो अर्जुना अर्जुना बैच में एक बार, ठीक है, चार दो सौ पच्चीस, कैसे टाइम, इसको कैलकुलेट थोड़ा ना करना है। हम ये कह रहे हैं सिंपली कि इसका बेस छोटा है तो ये वैल्यू बड़ी होगी, ये बेस बड़ा है तो ये छोटी होगी, क्योंकि न्यूमरेटर सेम हो गया ना, अगर आपने सेम केस कर दिया तो। ऊपर में कहाँ टाइम लग रहा है मैडम? चार, देखो आप क्या कह रहे हो, चार तेरह सौ उनतीस पे है और तीन चौदह सौ पच्चीस पे है। कम वैल्यू बड़ा बेस, बड़ी वैल्यू छोटा बेस, ये बड़ा है। ये सब रिएक्शन परसेंटेज में मैं सिखा देता हूं बच्चों को, तो बहुत छोटी सी बात है ना भाई। चार आप तेरह सौ उनतीस के बेस पे परसेंटेज निकाल रहे हो और तीन का चौदह सौ पच्चीस पे निकाल रहे हो, डेफिनेटली पहला वाला बड़ा है, बेस छोटा न्यूमरेटर बड़ा, वहां न्यूमरेटर छोटा डिनोमिनेटर बड़ा। तो ये केस तो आपको दिखा चुका हूं ना मैं कि न्यूमरेटर बटे डिनोमिनेटर में अगर न्यूमरेटर बड़ा हो जाए डिनोमिनेटर छोटा हो जाए तो ये तो दोनों राजी वाला केस हो जाता है, ये तो बड़ा ही होता है। तो वो सारी जो लर्निंग है ना जो आपको शुरू में मैंने सिखाई है ना, उनको ही यूज करना है, उनको ही यूज करना है।
ये बहुत रिमार्केबल अप्रोच है। इसमें स्टैंडर्ड केसेस भी होते हैं, बट स्टैंडर्ड केसेस में बड़ी कंडीशंस हैं कि प्रॉपर फ्रैक्शन, मान लिया कहते हैं डिफरेंस न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर का बराबर हो तो प्रॉपर फ्रैक्शन होगा तो ऐसा होगा, इम्प्रॉपर फ्रैक्शन होगा तो वैसा होगा। वो चीजें हम आपको बताएंगे, बट ये समझने के बाद आपको वो समझना और आसान हो जाएगा। मैं फॉर्मूलों के अगेंस्ट नहीं हूं, मैं फॉर्मूलों के बिल्कुल खिलाफ नहीं हूं, पर मेरा कहना है कि पहले आप आत्मा समझ लो, फिर थोड़े बहुत फॉर्मूले ध्यान रखोगे तो उसमें आपकी अंडरस्टैंडिंग भी ज्यादा होती है। ठीक है, I am not against formulas, but first understand soul. If you understand soul then knowing formula is not a bad thing, वो भी जान लो। तो जो आपको प्रॉपर फ्रैक्शन का आपको कोई केस याद है तो वो केस मैं आपको भी समझा देता हूं। ठीक है, आपने क्या पढ़ा हुआ है कि भाई जैसे एक मेरे पास फ्रैक्शन है ए, मान लिया 123 बटे 129, 5 का अंतर है, 6 का अंतर है, और यहां आपने कहा 156, 123 में हमने कितना जोड़ा, 33 जोड़ दिया, यहां भी हम 33 जोड़ दें तो ये हो गया हमारा एक सौ बासठ, या कह लो यहां 6 का अंतर है, यहां भी हमने उसी 6 का अंतर मेंटेन किया। तो अब कॉन्सेप्ट क्या होता है कि अगर ये प्रॉपर फ्रैक्शन है, ये आपको पहले देखना पड़ेगा कि अगर ये प्रॉपर फ्रैक्शन है, प्रॉपर फ्रैक्शन क्या होता है कि न्यूमरेटर बटा डिनोमिनेटर हो जिसमें न्यूमरेटर डिनोमिनेटर से छोटा हो, तो इसको बोलते हैं प्रॉपर फ्रैक्शन। तो देखेंगे डिनोमिनेटर न्यूमरेटर से बड़ा है, यस, तो ये प्रॉपर फ्रैक्शन वाला केस है। Then bigger numerator bigger value, bigger numerator bigger value. तो अब, अब इस केस में आप बोलोगे कि भाई इसमें अंतर सेम था, यहां न्यूमरेटर बड़ा है तो ये वैल्यू बड़ी होगी, बट ये हो क्यों रहा है बेसिकली रट, रटने के बजाय आपको समझ में भी आ चुका है, इसका सिंपल सा कारण है कि अगर न्यूमरेटर डिनोमिनेटर से बड़ा होगा और अंतर बराबर है तो यहां जो चेंज हो रहा है, लेट्स से तैंतीस का चेंज हो रहा है, यहां भी तैंतीस का चेंज हो रहा है। आप मुझे बताओ अगर डिनोमिनेटर न्यूमरेटर से बड़ा है, ये चेंज तो बराबर ही है, ये कंडीशन बोल रहे हो तुम, ये चेंज बराबर है, तो न्यूमरेटर अगर डिनोमिनेटर से छोटा है तो परसेंटेज चेंज न्यूमरेटर में बड़ा हो जाएगा, क्योंकि आप तैंतीस बटे न्यूमरेटर कैलकुलेट करोगे, तैंतीस बटे डिनोमिनेटर कैलकुलेट करोगे। आप मुझे बता रहे हो कि भाई ये प्रॉपर फ्रैक्शन है, प्रॉपर फ्रैक्शन में क्या होता है, डिनोमिनेटर बड़ा होता है, डिनोमिनेटर बड़ा है तो परसेंटेज चेंज यहां छोटा हो जाएगा, परसेंटेज चेंज यहां बड़ा हो जाएगा। इसी वजह से, इसी वजह से न्यूमरेटर हमेशा डोमिनेट करेगा, तो न्यूमरेटर डोमिनेट करेगा तो जो सबसे बड़ा न्यूमरेटर होगा उसकी वैल्यू सबसे बड़ी हो जाती है। That's how it is happening.
तो अब ये मेथड आपको भूलने की जरूरत नहीं है, ये और प्रोफाउंड हो जाएगा आपके लिए, और प्रोफाउंड हो जाएगा, बिकॉज अब आपको लॉजिक भी पता है इसके पीछे का क्यों हो रहा है ऐसा, रटना नहीं है। अगर मैं यही कहूं कि मेरा इंप्रॉपर फ्रैक्शन है, इंप्रॉपर फ्रैक्शन है, इंप्रॉपर फ्रैक्शन में क्या होता है, न्यूमरेटर डिनोमिनेटर से बड़ा हो जाता है। हमने कहा मेरे पास 133 बटे 146 है और हमने कहा यहां पर 153 बटे 166 है। आप देखो यहां 20 का एडिशन हुआ, यहां 20 का एडिशन हुआ, या ऐसे देख लो यहां 13 का अंतर है, यहां भी 13 का अंतर है। एक मिनट, उल्टा लिख दिया मैंने, एक मिनट, लेट मी करेक्ट इट, उल्टा लिख दिया। यस, एक सौ छाछठ बटे एक सौ तिरपन और यहाँ पर आप 146 कर दो, यहाँ पर आप 133 कर दो, ठीक है। अब आप कहोगे देखो यहाँ 20 का अंतर है, यहाँ भी 20 का अंतर है, सॉरी 13 का अंतर है, यहाँ भी 13 का अंतर है। अभी इंप्रॉपर फ्रैक्शन हुआ, अंतर बराबर है, इंप्रॉपर फ्रैक्शन हुआ, यहां भी अंतर सेम आएगा। अगर आप देखोगे 20 20 का अंतर ही होगा दोनों में, है ना, चाहे ये देख लो चाहे ये देख लो। इंप्रॉपर फ्रैक्शन के केस में बोलते हैं कि जिसका डिनोमिनेटर छोटा होगा, जिसका न्यूमरेटर बड़ा होगा, उसकी वैल्यू छोटी होगी, क्योंकि उल्टा केस चल रहा है। इसका रीजन क्या है, यहां 20 एक सौ छाछठ पे क्या होगा, अगर मैं कहूं कि ये ए परसेंटेज का चेंज है, यहां 20 एक सौ तिरपन पे बी परसेंट का चेंज है, डोमिनेट कौन करेगा, डिनोमिनेटर, क्योंकि ये क्लियर है, क्योंकि इंप्रॉपर फ्रैक्शन है, डिफरेंसेस आपने बोला इक्वल रखने हैं, ये वो वाला केस है, डिनोमिनेटर डोमिनेट करेगा, हमेशा करेगा, क्योंकि उसका बेस छोटा हो गया। सेम चेंज बेस छोटा, बड़ी परसेंटेज वैल्यू है, बड़ा चेंज है। जब भी डिनोमिनेटर डोमिनेट करेगा, आप बताओ मुझे, जिसका डिनोमिनेटर छोटा होगा, ये छोटा हो गया ना, कम हुआ, कम हुआ तो ये बढ़ाया, ये वैल्यू बड़ी होगी। इसको रिवर्स में हम ऐसे बोल सकते हैं कि जब इंप्रॉपर फ्रैक्शन होगा और न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर का डिफरेंस बराबर होगा तो छोटा डिनोमिनेटर बड़ी वैल्यू कैरी करेगा, उल्टा पिछले से। तो जब आपको पीछे का बैकग्राउंड पता होता है ना, तो चीजें भूलती नहीं है। अब आप ये चीज कभी नहीं भूलोगे, ओके। तो रटने के बजाय फोकस करिए इस पे। तो अभी ये सीरीज मैं बंद नहीं करूंगा, I will not stop this series. कौन सा दिन है कल? वेंसडे, थर्सडे होगा कल, ठीक है। फ्राइडे को एक क्लास कर लेते हैं इसकी, ठीक है, फ्राइडे को कल कर लेते हैं 11 बजे, ठीक है। तो कल 11 बजे भी क्लास करते हैं, कल कुछ क्वेश्चन लगाता हूँ, टुमारो 11 है।
इसी को कंटिन्यू करते हैं थोड़ा सा, और कुछ चीज़ें दिखाता हूँ, ठीक है। तो कल ग्यारह बजे भी एक क्लास शेड्यूल करता हूँ, आओ पढ़ते हैं, ठीक है। आज हाँ इतना ही पढ़ना था, एक घंटे की क्लास थी, है ना। तो जिन बच्चों को यार कोर्स वोर्स लेना है तो देखो ये अर्जुना बैच भी लॉन्च हो चुका है अनअकैडमी पर, और ये लक्ष्य बैच भी मेंस का लॉन्च हो चुका है, तीन तारीख से शुरू है, आप ले लो एग्जाम कोड लगा के। आप मेरी प्रोफाइल वो पिन में है, जाके देख लो, उसमें सब पड़ा होगा। इंडिविजुअल भी ले सकते हो, प्लस subscription भी ले सकते हो, दोनों बैचेस लॉन्च हैं। जो चौबीस से पच्चीस की तैयारी कर रहे हैं वो ये ले लें, और जो लक्ष्य बैच मेंस का कर रहे हैं वो ये ले लें। ओके, मेंस के लिए लक्ष्य बैच लो आप, मेंस के लिए लक्ष्य बैच है। हाँ जी, mains strategy for Y T student करेंगे यूट्यूब वाले बच्चों के लिए, बनाएंगे कुछ ना कुछ वीडियो। चलो डाउट्स देख लेते हैं कुछ लोगों के। हम्म, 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 कल किस डेट को किस शिफ्ट में था प्रिंस? ये प्रिंस से सवाल पूछा आपने सपना जी, मुझसे तो पूछा ही नहीं। ओके, आप एडवांस मैथ कब पढ़ाने वाले हो? पूरा शेड्यूल बेटा अपलोडेड है, आप जाके देख सकते हैं एडवांस मैथ कब शुरू होगा। अर्जुना में जाओ, पूरा शेड्यूल अपलोडेड है। आप एक अच्छे टीचर के साथ एक सुलझे हुए इंसान हैं and your method are awesome. Akash ji धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद। सुलझा हुआ इंसान होने का बहुत नुकसान भी होता है मुझे, क्योंकि जब लोग उलझ जाते हैं तो मेरे पास आ जाते हैं और मुझे भी उलझा देते हैं। <laughs> ठीक है, मेरे कई दोस्तों ने मुझे फंसाया है कई बार, कई बार, समझ रहे हो। उनके घर वाले मुझे बिल्कुल पसंद नहीं करते हैं, क्योंकि जब वो उलझते हैं तो सुलझाने के लिए मुझे ले जाते हैं और मम्मी पापा को लगता है मैं ही बिगाड़ रहा हूँ उनको। <laughs> ठीक। Will Lakshya batch benefit us? Everyone will get benefit from Lakshya batch, beta. Okay. Okay, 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 okay. Chalo, I think most of things are common questions only. Mains के बैच का बताएं उसमें क्या-क्या होगा। मोस्टली प्रैक्टिस बेस्ड सेशंस होंगे, because mains का बैच है ये, तो it's not like कि रेगुलर जो बैचेस होते हैं उस तरह का बैच है ये। देवव्रत जी, रेगुलर बैचेस की तरह बैच नहीं है, it's mostly practice batch. But practice batch के थ्रू आपको कुछ एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस भी मिलते रहेंगे, हर टॉपिक का रिवीजन हो जाएगा, टॉपिक वाइज चलेंगे, और कुछ जो की कॉन्सेप्ट्स हैं जिसमें मुझे पता है कि आप स्ट्रगल कर रहे हो या आपको नहीं आती होगी वो चीज़, वो चीज़ें भी इसमें मैं करवाता हूँ। तो it's not a complete full Arjuna batch, Arjuna batch तो अलग बैच है, वो Foundation Batch है, ये प्रैक्टिस बैच है। तो यार ये एक्सपेक्टेशन है कि आपको चीज़ें आती हैं, उसको और थोड़ा बढ़िया कर देना है, ये इस बैच का पर्पस है। ठीक है, चले कल मिलते हैं ग्यारह बजे, ख्याल रखिएगा अपना, धन्यवाद, थैंक यू सो मच।